जय हिंद दोस्तों, Rakshit khanna के इस चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको एक जबरदस्त जानकारी दूँगा और ये जानकारी जुड़ी है मिलिट्री सर्विस पे पर। जी हाँ दोस्तों, मिलिट्री सर्विस पे के अनुसार क्या आपको फायदा हो रहा है या फिर नुकसान हो रहा है, और आगे चलकर कितना आपको फायदा होगा मिलिट्री सर्विस पे पर, और इक्वल MSP का हक आपको किस तरीके से मिल पाएगा, क्या उसका असर आपकी पे और pension पे पड़ेगा, क्या जब 8 सीपीसी आएगा तो क्या आपकी MSP बढ़ाई जाएगी, MSP का असर ऑफिसर्स की पे और pension और MSP का असर OR JCOs की पे pension पे किस तरीके से पड़ेगा, क्या फायदा क्या नुकसान होगा मिलिट्री सर्विस पे पर, सारी चीज दोस्तों मैं आपको समझाऊँगा और कुछ मैं 7 सीपीसी की रिपोर्ट भी आपको समझाऊँगा मिलिट्री सर्विस पे पर कि किस तरीके से भारत सरकार ने आपकी MSP बढ़ाई थी, उन्होंने इक्वल MSP क्यों नहीं करी, उनका इंटेंशन क्या था, किस वजह से उन्होंने ऑफिसर्स की पंद्रह पांच सौ रखी और OR JCOs की सिर्फ 5200 करके छोड़ दी, कितना फायदा कितना नुकसान, सारी चीज दोस्तों इस वीडियो में आपको समझाऊँगा। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है मिलिट्री सर्विस पे पर, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेके आखिरी तक देखेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश कर रहा हूं, अगर आप पहली बार मेरा चैनल देख रहे हैं या फिर वीडियो देख रहे हैं तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब भी कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि वेलफेयर से जुड़ी नई जानकारी आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से, और pension से रिलेटेड जो प्रॉब्लम आती है उसका भी सोल्यूशन किया जाता है टाइम टाइम पर। चलते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला पॉइंट, 8 सीपीसी में फिर बढ़ेगी मिलिट्री सर्विस पे ऑफिसर्स की। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको पता है जब भी कोई नया पे कमीशन आता है तो इसमें पे बढ़ती है, रिवीजन होता है, अलाउंसेस बढ़ते हैं, सैलरी बढ़ती है, बहुत कुछ बढ़ता है जब भी कोई नया पे कमीशन आता है। तो इसलिए जब आठवां पे कमीशन आएगा, अगर भारत सरकार सही टाइम पे दे देती है तो दोस्तों इसमें मिलिट्री सर्विस पे भी बढ़ेगी। मिलिट्री सर्विस पे जब बढ़ेगी तो OR JCOs की भी बढ़ेगी और ऑफिसर्स की भी बढ़ेगी। रूल्स रेगुलेशन थोड़े अलग हो सकते हैं, रिपोर्ट कुछ अलग हो सकती है, लेकिन बढ़ेगी जरूर। लेकिन दोस्तों अगर 8 सीपीसी से पहले इक्वल MSP का केस फाइनल नहीं हुआ तो होगा नुकसान JCOs ORs को। जी हाँ दोस्तों, जैसा आपको पता है अभी इक्वल MSP पर बहुत बड़ा गैप है, ऑफिसर्स की MSP पर और OR JCOs की MSP पर बहुत बड़ा गैप है। तो दोस्तों आपको पता भी है कि दिल्ली हाई कोर्ट में इस पे केस चल रहा है, अभी तक हमारी इक्वल MSP का केस फाइनल नहीं हुआ है। तो दोस्तों अगर 8 सीपीसी से पहले इक्वल MSP नहीं होती तो फिर 8वें पे कमीशन पे ये गैप और बढ़ जाएगा, पे और pension पे, मिलिट्री सर्विस पे पर बहुत बड़ा गैप ये हो जाएगा। तो इसलिए इस गैप को कम करने के लिए या फिर खत्म करने के लिए इक्वल MSP होना बहुत जरूरी है। OR JCOs को पंद्रह पांच सौ MSP देना बहुत जरूरी है, ये मैं आपको अभी से बता रहा हूं, नहीं तो आगे चलकर नुकसान हो सकता है OR JCOs को, जिस तरीके से अभी हो रहा है।
अब दोस्तों नुकसान होगा कैसे? जैसे फिटमेंट फैक्टर हुआ 8 सीपीसी में 1.92, दोस्तों ये मैंने एज्यूम किया है और बल्कि ये मैंने फिटमेंट फैक्टर निकाला है पे कमीशन की रिपोर्ट के अनुसार। पे कमीशन की जो पहले रिपोर्ट थी उसी के अनुसार मैंने 1.92 फिटमेंट फैक्टर तय करा है 8 सीपीसी में, एज्यूम किया है। ऑफिसर्स की MSP है 7 सीपीसी में 15,500 और जब 8 सीपीसी आएगा तो उसका मल्टीप्लाई हो जाएगा एक नए फिटमेंट फैक्टर से, जैसे 15,500 का 1.92 तो आता है उनतीस सात सौ साठ, राउंड ऑफ करेंगे तो आता है उनतीस आठ सौ, यानी 8 सीपीसी में ऑफिसर्स की हो जाएगी उनतीस आठ सौ। लेकिन अगर इक्वल MSP नहीं होती ओ आर JCO's की तो फिर कितनी होगी MSP 8 सीपीसी में ओ आर JCO's की? जैसे 7 सीपीसी में है 5200, इसका कर देंगे 1.92 तो आता है नौ हजार नौ सौ चौरासी, तो राउंड ऑफ हो जाएगा 10,000, यानी ओ आर JCO's की MSP सिर्फ 10,000 होगी और ऑफिसर्स की होगी उनतीस आठ सौ। ये मैं जब बता रहा हूं जब इक्वल MSP नहीं होती, जब मैं ये कंडीशन बता रहा हूं। लेकिन अगर इक्वल MSP करी जाती है तो फिर ओ आर JCO's की भी यहां पे पंद्रह पांच सौ हो जाएगी और इसका कर देंगे 1.92, तो फिर ओ आर JCO's की भी उनतीस आठ सौ तक MSP पहुंच जाएगी ऑफिसर्स के लेवल के समान, अगर इक्वल MSP कर दी जाती है कोर्ट के द्वारा। जी हां दोस्तों, अगर इक्वल MSP कर दी जाती है जब ऑफिसर्स के समान थोड़ा लेवल आपका बराबर आ जाएगा MSP के मामले में, क्योंकि रिस्क यहां पे ज्यादा है ओआरस और JCO's का, इसलिए अगर MSP पंद्रह पांच सौ कर दी जाए तो आप फिर उस लेवल तक आ जाएंगे, आपकी पे और pension बढ़ जाएगी, यानी यही उनतीस आठ सौ का फायदा ओ आर JCO's को मिल पाएगा। लेकिन एक और कंडीशन है कि गवर्नमेंट क्या रिपोर्ट निकालती है मिलिट्री सर्विस पेपर, क्या वो ऑफिसर्स को ओ आर JCO's को समान रखेगी, एक समान रखेगी मिलिट्री सर्विस पेपर? क्योंकि दोस्तों यहां तो हम बात कर रहे हैं ऑफिसर्स की MSP बढ़ जाएगी 8 सीपीसी में, तो क्या यही कंडीशन सेम अप्लाई होगी ओ आर JCO's में 8 सीपीसी में? अगर इक्वल MSP अभी अप्लाई होती है तो दोस्तों यहां पर सेम हो जाएगी, यहां पे सेम मिलिट्री सर्विस पे हो जाएगी ओ आर JCO's की भी। तो ये देखने वाली आगे बात होगी कि भारत सरकार की क्या रिकमेंडेशन रहती है, क्या वो बराबर करना चाह रही है मिलिट्री सर्विस पे, ये देखने वाली बात होगी। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। अगर MSP इक्वल नहीं करी गई तो pension पर गैप बहुत बढ़ जाएगा आगे JCO's, ओआरस और अधिकारियों की pension में। जैसा आपको पता है अभी भी बहुत बड़ा गैप है pension पे या फिर मिलिट्री सर्विस पे पर, अधिकारियों की मिलिट्री सर्विस पे पर और ओ आर JCO's की मिलिट्री सर्विस पे पर। अगर इक्वल नहीं करी जाती है तो आगे जाकर ये परसेंटेज और बढ़ जाएगा, ये गैप और बढ़ जाएगा, लगभग 75% तक ये गैप और बढ़ जाएगा मिलिट्री सर्विस पे पर, और इसका असर पे और pension पर भी पड़ेगा।
तो इसे सुधारना बहुत जरूरी है और हम ये उम्मीद करते हैं कि दिल्ली हाई कोर्ट से एक फाइनल फैसला आए और ओ आर JCO's की MSP बढ़ जाए, पंद्रह पांच सौ हो जाए। चलते अगली जानकारी की तरफ। MSP का फायदा 1 सितंबर 2008 से देखने को मिला था। जी हां दोस्तों, MSP का जो फायदा था वो मिला आपको मिला 1 सितंबर 2008 से। जो इससे पहले रिटायरी आए थे उनको डायरेक्टली इसका फायदा नहीं मिल रहा था, लेकिन जब MSP सही में लागू करी गई, जब नोटिफिकेशन पे लिखा गया कि 1 सितंबर 2008 से इसका फायदा मिलेगा, तो दोस्तों अब चाहे अभी pension आए चाहे पहले pension आए, सबको डायरेक्टली फिर इसका फायदा मिलने लगा। लेकिन रूल्स के अकॉर्डिंग इसका फायदा 1 सितंबर 2008 से ही मिलना था। सरकार की पॉलिसी के तहत इसे पे और pension में जोड़ना नीतिगत मामला था। जी हाँ दोस्तों, MSP को पे और pension में जोड़ना ये एक पॉलिसी मैटर था भारत सरकार की साइड से, गवर्नमेंट की साइड से इसे पे और pension में जोड़ना एक ये पॉलिसी निर्धारित करी गई कि इसे पे और pension में जोड़ा जाए, जिसकी वजह से कुछ वृद्धि हो सके पे और pension में। तो दोस्तों अभी भी ये नीतिगत मामला है, पॉलिसी मैटर है, तभी इसमें कोई अधिकारी वर्ग या फिर ओ आर JCO's वर्ग कोई छेड़छाड़ नहीं कर सकते मिलिट्री सर्विस पे पर, क्योंकि ये रिकमेंडेशन थी पॉलिसी मैटर पे। चलते हैं दोस्तों अगली जानकारी की तरफ। गवर्नमेंट ने डेजिग्नेशन के आधार पर मिलिट्री सर्विस पे डिसाइड किया। जैसा आपको पता है ऑफिसर्स की अलग रैंक है, ओ आर JCO's की अलग रैंक है, इसी के हिसाब से गवर्नमेंट ने मिलिट्री सर्विस पे डिसाइड करी। लेकिन सबसे बड़ा कारण यह नजर आया कि मिलिट्री सर्विस पे का एक्चुअली मीनिंग समझ ही नहीं पाई गवर्नमेंट, सरकार, कि MSP किस मामले में ज्यादा दी जानी चाहिए। और दोस्तों गवर्नमेंट को समझाने के लिए, सरकारी वकीलों को समझाने के लिए हमारे वकील लगे हैं दिल्ली हाई कोर्ट में कि भैया MSP का ये मीनिंग है, आरटीआई का जवाब का ये मीनिंग है, मिलिट्री सर्विस पे इनको ज्यादा मिलनी चाहिए जिनका ज्यादा रिस्क है। अगर दोस्तों यही बात पहले गवर्नमेंट समझ ली थी तो फिर इक्वल MSP का केस हमारा दिल्ली हाई कोर्ट में नहीं होता, MSP का केस अभी तक नहीं चल रहा होता, क्योंकि पहले ही MSP सबको बराबर मिल जाती। लेकिन दोस्तों कोई बात नहीं, देर आए दुरुस्त आए। लेकिन दोस्तों गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं डेजिग्नेशन के हिसाब से, पद के हिसाब से आपकी MSP डिसाइड करी। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा गवर्नमेंट कहती है। तो दोस्तों यहां पे ऑफिसर्स को दी गई 6000 सिक्स सीपीसी में और 7 सीपीसी में इसका कर दिया 2.57, तो हो गई ये 15,500। ऐसी ओ आर JCO's को मिल रही थी पहले 2000 सिक्स सीपीसी में, फिर इसका कर दिया 2.57, तो फिर 7 सीपीसी में हो गई 5200। लेकिन दोस्तों मिलिट्री सर्विस पे का असली मीनिंग क्या है, जो सही में रिपोर्ट कहती है, जो एक्चुअल में रिपोर्ट कहती है, और वही रिपोर्ट भारत सरकार को भी समझनी चाहिए। अगर समझ जाती है तो दोस्तों फिर ये केस फाइनल हो जाएगा।
रिस्क के आधार पर मिलिट्री सर्विस पे डिसाइड होनी चाहिए। बिल्कुल दोस्तों, जैसे जिसका रिस्क, जिसको ज्यादा जोखिम, उसी को फिर मिलिट्री सर्विस पे ज्यादा, जिसे ज्यादा जोखिम उसे ज्यादा फायदा मिलिट्री सर्विस पे पर। तो दोस्तों सबसे ज्यादा फ्रंट लाइन कमांडो कौन है, सबसे ज्यादा जोखिम किसे है, आप सब जानते हैं, ओआरस को या फिर JCO's को। तो सबसे ज्यादा फायदा किसे मिलना चाहिए मिलिट्री सर्विस पे पर? वो मिलना चाहिए ओआरस और JCO's को। फ्रंट लाइन कमांडो हमेशा वीर योद्धा के रूप में हमारे ओआरस JCO's जाने जाते हैं, हमेशा फ्रंट लाइन रहते हैं। तो इसलिए जोखिम जिसे ज्यादा है उसे ही मिलिट्री सर्विस पे का फायदा मिलेगा। और ये बात हमारे वकीलों ने समझा दी है, हमारे वकीलों ने सरकारी वकीलों को समझा दी है अच्छी तरीके से। और हम ये उम्मीद करते हैं कि आगे आने वाले टाइम में इक्वल MSP OR JCO's को मिल जाए, बढ़ी हुई MSP उनको मिल जाए, ताकि आगे आने वाले टाइम में या फिर एट सीपीसी तक आते आते OR JCO's को और नुकसान ना झेलना पड़े मिलिट्री सर्विस पे पर। क्योंकि दोस्तों मन में फिर यही लगा रहेगा कि जोखिम तो हमारा ज्यादा है सबसे ज्यादा, तो फिर हमें सबसे कम MSP क्यों मिल रही है। हमेशा मन में ये बात उठती रहती है OR JCO's के कि जोखिम तो हमारा सबसे ज्यादा है, हमें सबसे आगे जाते हैं, चाहे कहीं भी युद्ध हो रहा हो या फिर कहीं भी जाते हैं, तो इसलिए हमें सबसे ज्यादा मिलिट्री सर्विस पे मिले, जिसका असली मतलब है भी। तो दोस्तों ये कुछ जानकारियां थी जो मैंने आपको समझाई। बाकी आपके क्या विचार है, आप क्या सोचते हैं, आप नीचे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो आपको अच्छा लगता है वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका नाम है Rakshit khanna, क्योंकि ऐसी जानकारियां, नई नई जानकारियां आपको मिलती रहती है इस चैनल के माध्यम से। Thank you so much.